Hello friends, welcome to BPSC Darpan. आज हम लोग यहाँ पर भारत में सबसे बड़ा, छोटा, लंबा, ऊंचा फोटो के साथ स्टडी करेंगे, जो आपके आने वाले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का कलेक्शंस है। यहाँ पर हम सारे क्वेश्चन और आंसर इमेज के साथ, फोटो के साथ करेंगे, जो आपको याद करने में आसानी होगी और लंबे समय तक आप उसे इमेज के माध्यम से याद रख सकते हैं। यह हमारा सेकेंड पार्ट है। इसका फर्स्ट पार्ट हम पहले ही अपलोड कर चुके हैं और आप लोगों के द्वारा ही बहुत सारे कमेंट्स किए गए थे कि इसी टाइप के आप नेक्स्ट वीडियो बनाएं, तो इसके लिए यह वीडियो आप लोगों के सामने है। तो चलिए हम इसका स्टडी स्टार्ट करते हैं। सबसे लंबा सुरंग, रेलवे का जो सबसे लंबा सुरंग है वह पीर पंजाल मार्ग में है, पीर पंजाल सुरंग के नाम से है, जो ग्यारह पॉइंट दो एक पाँच किलोमीटर हैं, जो जम्मू कश्मीर में है। ठीक है, इंडिया का जो Largest टनल है जो रेलवे के लिए यूज किया जाता है, रेलवे का है, ये पीर पंजाल टनल है जो आप यहाँ स्क्रीन पर देख रहे हैं। सबसे लंबी रेल रेल मार्ग यह डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी रेल मार्ग है, जिसे जिस पर विवेक एक्सप्रेस द्वारा चलाया जाता है यहाँ से यहाँ तक है। और सबसे लंबी दूरी तय करने वाली यदि एक्सप्रेस ट्रेन की बात किया जाए तो वह विवेक एक्सप्रेस है, जो यहाँ पर कन्याकुमारी से लेकर के यह डिब्रूगढ़ तक, जो असम में पड़ता है डिब्रूगढ़, असम के डिब्रूगढ़ से तमिलनाडु के कन्याकुमारी तक चलाई जाती हैं। और यदि सबसे लंबी रेल मार्ग की बात की जाए तो यही रेल मार्ग है डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी तक। ठीक है, जो आप देख सकते हैं यहाँ पर कन्याकुमारी है, जो सबसे लास्ट पोजीशन है भारतीय इंडियन मैप की और दक्षिण में, और यहाँ पर डिब्रूगढ़ है अरुणाचल प्रदेश के पास, जो असम राज्य में है। सबसे लंबा समुद्र तट, सबसे लंबा बीच वह है मरीना बीच, जो चेन्नई में है। जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यही मरीना बीच का इमेज है, जो भारत का सबसे लंबा बीच है। सबसे लंबा समुद्र तट वाला राज्य यह गुजरात राज्य है। गुजरात राज्य का समुद्र तट सबसे लंबा है भारत में। यदि आपसे पूछा जाए सबसे लंबी तट रेखा वाली राज्य है तो वह गुजरात राज्य है। सबसे लंबा समुद्र तट वाला दक्षिण भारतीय राज्य, साउथ इंडिया का जो सबसे लंबी समुद्र तट वाला राज्य है वह है जो आपके स्क्रीन पर दिख रहे हैं आंध्र प्रदेश है।
सबसे ऊंचा बांध ये भाखड़ा नंगल बांध हिमाचल प्रदेश में है। यहाँ से दो टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, दोनों कंट्रोवर्शियल क्वेश्चंस हैं, जिसके वजह से एग्जाम में स्टूडेंट्स गलत करके आ जाते हैं। यदि एग्जाम में सबसे ऊंचा बांध है और इसके साथ में लिख जाता है अर्थ पिलर बांध है या गुरुत्वीय बांध है, तो यह भाखड़ा नंगल बांध होगा जो हिमाचल प्रदेश में है। इसकी ऊंचाई जो है 225 किलोमीटर है, सॉरी 225 मीटर है। 225 मीटर ऊंचा बांध है जो भारत का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है या उसे अर्थ पिलर बांध कह सकते हैं। यह है, यहाँ पर आप अर्थ पिलर ऐड कर लें। लेकिन यदि सिंपल से यहाँ पर क्वेश्चन, यही क्वेश्चन यहाँ पर थोड़ा मिस्टेक है, यहाँ अर्थ पिलर नहीं लिखा हुआ, लेकिन ये नहीं लिखता है। यदि सबसे ऊंचा बांध हो जिसमें भाखड़ा नंगल बांध हो लेकिन रिहंद बांध ऑप्शन में ना हो, तब आप उसी को टिक करेंगे, ई टिक नहीं करेंगे, इनमें से कोई नहीं टिक नहीं करना है। याद रखें किस टाइप क्वेश्चन, यदि सबसे ऊंचा बांध है या सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध वर्ल्ड में लिखा हो, हो या सबसे ऊंचा अर्थ पिलर बांध है, तब तो भाखड़ा नंगल बांध होगा क्योंकि उसकी ऊंचाई 225 मीटर है। यदि सबसे ऊंचा बांध हो और रिहंद बांध ऑप्शन में ना हो तब भी आपको भाखड़ा नंगल को ही टिक करना है। यदि रिहंद बांध ऑप्शन में है और तब लिखा है सबसे ऊंचा बांध है, तब आपको रिहंद बांध को टिक करना है। ये आगे क्वेश्चंस भी हैं, आगे भी हमको बताएंगे। रिहंद बांध की ऊंचाई जो भगीरथी नदी पर है और उत्तराखंड के रिहंद जिला में है, तो इसकी ऊंचाई जो है 260.5 है मीटर है। कभी-कभी 261 मीटर भी आपको एग्जाम में मिलेंगे। तो जो भी आपसे हो, यदि सिंपल से क्वेश्चन ऐसे ही लिखा हो सबसे ऊंची बांध है और ऑप्शन में रिहंद बांध है तो आपको रिहंद बांध को टिक करना है। यदि रिहंद बांध ऑप्शन में नहीं है तभी भाखड़ा नंगल को करना है, क्योंकि भाखड़ा नंगल के लिए अब जब भी क्वेश्चन नए पूछने लगे हैं, जब से पूछे जाते हैं अब, तो उसमें लिखा रहता है सबसे ऊंचा अर्थ पिलर बांध या सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध, तब जाकर के भाखड़ा नंगल बांध होगा जो हिमाचल प्रदेश में है। ठीक है, इसकी ऊंचाई या ऊंचाई भी कई बार एग्जाम में पूछा है, ऊंचाई है 225 मीटर और रिहंद बांध की ऊंचाई है 260.5 या 261, आप समझ सकते हैं, कहीं का 261 लिखा हुआ है, यह ऊंचाई है। आगे हम देखेंगे रिहंद बांध के बारे में भी है। सबसे ऊंची मीनार वो कुतुब मीनार है जो दिल्ली में है, जो 88.4 मीटर है। ठीक है, जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं यही कुतुब मीनार है। बहुत सारे स्टूडेंट देखे भी होंगे, जो नहीं देखे हैं दिल्ली आए तो एक बार उसे जरूर देखें। सबसे ऊंची सड़क यह है खारदुंगला दर्रे में स्थित लेह मनाली सड़क, जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। लेह मनाली सड़क जो है तो भारत का सबसे ऊंचा सड़क है।
सबसे ऊंचा दरवाज़ा यह बुलंद दरवाज़ा है जिसकी ऊंचाई जो है तिरपन पॉइंट सिक्स मीटर है। यह फतेहपुर सीकरी में है, यूपी में है, ठीक है, आगरा के बगल में है फतेहपुर सीकरी, वहीं पर है बुलंद दरवाज़ा, जो भारत का सबसे ऊंचा दरवाज़ा है, जो तिरपन पॉइंट सिक्स मीटर का है। सबसे ऊंचा गुफा यह है अमरनाथ गुफा, जो जम्मू कश्मीर में है, जहां अमरनाथ यात्री भी अब जाते हैं, वो भगवान शिव की पूजा करने के लिए। वहाँ देख रहे हैं शिवलिंग, बर्फ का बना हुआ शिवलिंग है, ठीक है, वो सबसे ऊंचा गुफा मंदिर है, सबसे ऊंचा गुफा है। सबसे ऊंची झील यह देवताल झील है, जो गढ़वाल जिला उत्तराखंड में है। जो आपके स्क्रीन पर देख रहे हैं वही देवताल झील है, जो सबसे ऊंची झील है। सबसे ऊंची चोटी या भारत की सबसे ऊंची चोटी यह है गॉडविन ऑस्टिन के टू या कंचन काराकोरम टू, जिसकी ऊंचाई छियासी सौ ग्यारह मीटर है। यह क्वेश्चन जितना ही आपको आसान है, एग्जाम में उतना ही ज़्यादा कन्फ्यूजिंग भी है। यहाँ से आप तीन चार फैक्ट और दो कन्फ्यूजिंग आंसर आपको याद करके रखना है और उस कन्फ्यूजन को क्लियर करना है। सबसे बड़ा कन्फ्यूजन तो यही है कि सबसे बड़ी चोटी के टू है या कंचनजंगा है। अब देखिए कितना, आप भी यदि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखे होंगे तो कई प्रीवियस ईयर में भारत की सबसे ऊंची चोटी में गॉडविन ऑस्टिन या के टू या काराकोरम टू, ये तीनों एक ही नाम है, यह ऑप्शन है, और किसी किसी में कंचनजंगा आपको आंसर दिया होगा। तो चलिए हम पहले इसकी फैक्ट याद कर लेते हैं जो यहाँ पर दिया हुआ है, फिर मैं उस कन्फ्यूजन आपको दूर करता हूँ। सबसे ऊंची चोटी जो गॉडविन ऑस्टिन है उसी को ही काराकोरम टू और के टू भी कहा जाता है, याद रखेंगे। उसके साथ साथ इसकी जो ऊंचाई है ये छियासी सौ ग्यारह मीटर है। कई एग्जाम में कि गॉडविन ऑस्टिन के टू का ऊंचाई भी पूछा गया है, तो ये याद रखें। दूसरी चीज, यह जम्मू कश्मीर में है, या कहा जाए तो जम्मू कश्मीर में नहीं, यह पीओके में है। एक्चुअली जम्मू कश्मीर में ही है, जिसको पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, जो पाकिस्तान कब्जा कर रखा उसमें है, ठीक है। दूसरी काराकोरम टू इसलिए कहा जाता है, वो काराकोरम श्रेणी में है, और वह जैसे कि आप जानते हैं कि हिमालय की जो है जो है कि शिवालिक श्रेणी है, मध्य हिमालय है, बृहद हिमालय है, इन तीनों में से किसी में नहीं आता है यह। हिमालय की जो तीन मुख्य श्रेणियां हैं, जो आप जानते हैं भी पहले नाम बताता हूँ दोबारा मैं आपको। शिवालिक श्रेणी जो सबसे पहले वाली है, सबसे दक्षिण की है, फिर मध्य हिमालय बीच वाली, फिर बृहत हिमालय जो सबसे उत्तर वाली है, और सबसे सबसे ऊंची चोटी इसी में पड़ता है, एवरेस्ट बृहत हिमालय में ही है, ठीक है। लेकिन हिमालय के उस पार, जब हिमालय से उत्तर आप जाएंगे तब भी हिमालय की छोटियाँ पर्वतें हैं, हिमालय अचानक गायब तो हो नहीं सकती है। जिस तरह से यहाँ पर आपको शिवालिक, मध्य हिमालय और फिर बृहद हिमालय मिलता है, सेम उस तरह से उस पार में जो हिमालय है उसे हम ट्रांस हिमालय बोलते हैं, मतलब पार हिमालय बोलते हैं, हिमालय को उस पार की बात करते हैं। जो ट्रांस हिमालय है उस ट्रांस हिमालय में ही काराकोरम है।
काराकोरम दर्रा भी है, भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है जो काराकोरम दर्रा ही है। सबसे ऊंचे उधर जो है ट्रांस हिमालय में काराकोरम है। काराकोरम में ही जो सबसे ऊंची चोटी है काराकोरम की, यह है केटू। जिस तरह हिमालय की सबसे ऊंची चोटी जो आप कह सकते हैं एवरेस्ट को, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाए काराकोरम की सबसे ऊंची चोटी क्या है, तो यह है केटू, जिसे गॉडविन ऑस्टिन बोलते हैं, और उसी चोटी को काराकोरम टू भी बोलते हैं। आपका ये कन्फ्यूजन खत्म हो गया होगा जो पीओके में है, याद रखेंगे। आपको कन्फ्यूजन से पहले आपको दूसरे जगह ले जा रहा हूँ। तो आपके एग्जाम में यदि सिंपल से क्वेश्चन पूछे भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है और ऑप्शन में कंचनजंगा न हो, तब तो आपको गॉडविन ऑस्टिन, काराकोरम टू या के टू में से जो भी आंसर ऑप्शन होगा उसे टिक कर देना है। यदि क्वेश्चन हो भारत की सबसे ऊंची चोटी और ये ऑप्शन में ना हो, सिर्फ काराकोरम हो, ठीक है, तो आपको काराकोरम टिक कर देना है, कोई दिक्कत ही नहीं। लेकिन ऐसा होता नहीं है। मैं अभी तक ऑलमोस्ट जितने भी क्वेश्चन देखा हूँ उनमें से कुछ ही क्वेश्चन में दोनों में से एक ऑप्शन है, वरना सब में दोनों ही ऑप्शन है। मतलब भारत की सबसे ऊंची चोटी है लेकिन ऑप्शन में गॉडविन ऑस्टिन और काराकोरम दोनों दिया हुआ है। किसी सेट में आंसर दे रहे हैं किसी प्रीवियस पेपर में काराकोरम को, तो कोई आंसर दे रहा है के टू को, गॉडविन ऑस्टिन को। तो आप सोच के देखिएगा आप इसका सॉल्यूशन कैसे निकालिएगा, आप क्या कर सकते हैं। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना आपको जरूरी है। क्वेश्चन ऐसा नहीं लिखा होगा, क्वेश्चन यदि लिखा है भारतीय सीमा में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी, तो यह होगा कंचनजंगा। जबकि कंचनजंगा इससे छोटा है हाइट में, लेकिन यदि भारतीय हिमालय में, भारतीय सीमा में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी तो वह कंचनजंगा। यदि सिंपल से पूछ दिया जाए भारत की सबसे ऊंची चोटी, तब आपको गॉडविन ऑस्टिन या के टू में लगाना है। हाँ याद रखें, यदि ये ऑप्शन में के टू ना है तो आपको इनमें से कोई नहीं पर टिक नहीं करना है। यदि ये ऑप्शन में नहीं है, यदि भारत की सबसे ऊंची चोटी सीधी सी पूछ दिया है, तब आपको कंचनजंगा ही टिक करना है, और यदि कंचनजंगा ना हो तब उसे ही टिक करना है। दोनों हो तो मैं आपका सोल्यूशन लिख दिया हूँ कि यदि भारतीय सीमा में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी बोले तब आपको कंचनजंगा मारना है, वरना इसे ही मारना है। सबसे ऊंचा झरना, भारत का सबसे ऊंचा झरना जो जोग जलप्रपात है, जो गरसोप्पा झरना है उसे ही बोलते हैं, जो आपके स्क्रीन पर देख रहे हैं, वह कर्नाटक राज्य में है। सबसे ऊंचा युद्ध स्थल ये सियाचिन ग्लेशियर है, भारत का ही नहीं ये दुनिया का सबसे ऊंचा युद्ध स्थल है जो सियाचिन ग्लेशियर जो स्क्रीन पर देख रहे हैं, जहाँ भारत और पाकिस्तान की सेनाएं आमने सामने रहती हैं। सबसे ऊंचा हवाई अड्डा वह लेह लद्दाख का हवाई अड्डा है, जो दुनिया का भारत का सबसे ऊंचा हवाई अड्डा है यह।
सबसे अधिक वनाच्छादित क्षेत्र वाला राज्य, मतलब सबसे ज़्यादा वन वाले राज्य वो मध्य प्रदेश है, जहाँ सर्वाधिक वन है। सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान यह चेरापूंजी के नज़दीक मावसिनराम है, जो मेघालय में है। अब देख सकते हैं सबसे ज़्यादा वर्षा वहीं होता है मावसिनराम में। और यहाँ पर गारो, खासी और जयंतिया की पर्वत है। इन्हीं तीनों पर्वत के बीच में बादल ट्रैप हो जाता है, जिसकी वजह से वहाँ पर सबसे ज़्यादा वर्षाएँ करती हैं यह बादल। सबसे तेज गति से चलने वाला ट्रेन ट्रेन 18 है, जिसे वंदे भारत के नाम से भी जानते हैं हम। यह 180 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चलती हैं। तो भारत के सबसे तेज गति से चलने वाली ट्रेन ट्रेन 18 या वंदे भारत ट्रेन है। सबसे छोटा राज्य जनसंख्या की दृष्टि से यह राज्य सिक्किम है, देख रहे हैं यहाँ पर आप। और सबसे छोटा राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से वह गोवा है। गोवा भारत के सबसे छोटा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से। सबसे घनी आबादी वाला राज्य वो बिहार है। बिहार की डेंसिटी सबसे ज़्यादा है, जहाँ एक सौ ग्यारह सॉरी ग्यारह सौ दो व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। और एक चीज़ और याद रखेंगे यहाँ से आप, यदि आपसे क्वेश्चन ये पूछ दे सबसे घनी आबादी वाला केंद्र शासित प्रदेश है तो वह दिल्ली है। ठीक है, यदि सबसे घनी आबादी वाले राज्य, सबसे डेंसिटी वाले राज्य वो बिहार है, तो सबसे घनी आबादी वाला केंद्र शासित प्रदेश है वह दिल्ली है। सबसे पुराना चर्च यह सेंट थॉमस चर्च पलायूर जो चित्तूर त्रिचूर में है। सबसे गहरी नदी घाटी यह भागीरथी और अलकनंदा नदी घाटी है जो उत्तराखंड में है, वो सबसे गहरी नदी घाटी है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला यह कच्छ जिला है जो गुजरात में है। पश्चिम की ओर बहने वाली सबसे लंबी नदी वह नर्मदा नदी है। जैसे मैं आपको पिछले वीडियो में आपको समझा चुका हूँ पूरी डिटेल। यदि आपसे पूछे पश्चिम की ओर बहने वाली सबसे नदी तो नर्मदा नदी है। डेल्टा नौ बनाने वाली सबसे नदी, सबसे लंबी नदी तो नर्मदा नदी। अरब सागर में अपनी जल गिराने वाली सबसे नदी, सबसे बड़ी नदी तो नर्मदा नदी। तो याद रखेंगे यह नदी को। भारत की सबसे अधिक मार्ग बदलने वाली नदी तो वह कोसी नदी है, जो आप देख सकते हैं, जिसे भारत का, बिहार का शोक कहा जाता है। ये नदी बिहार में बहती है, इसलिए नेपाल से आकर के बिहार से होकर के वो गंगा नदी में गिर जाती हैं। तो इसे बिहार का शोक, यदि कुछ एग्जाम में पूछा था बिहार का शोक किस नदी को बोले जाते हैं तो वह कोसी नदी को बोले जाते हैं। ठीक है, और सबसे भारत में सबसे अधिक मार्ग बदलने वाली नदी भी कोसी नदी ही है।
भारत का सबसे ऊंचाई पर आया बांध टिहरी बांध, भागीरथी नदी, उत्तराखंड। पहले भी मैं आपको समझा चुका हूँ, इसकी ऊंचाई दो सौ साठ पॉइंट फाइव या कहीं कहीं पर दो सौ इकसठ मीटर लिखा रहता है। यह भारत की सबसे ऊंची बांध है या सबसे ऊंचाई पर आई आया हुआ बांध है। भारत का सबसे बड़ा कॉरिडोर यह रामेश्वरम कॉरिडोर तमिलनाडु में है, जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी, तो दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी गोदावरी नदी है, जिसकी लंबाई 1450 किलोमीटर है और यह महाराष्ट्र से निकलती हैं। ब्रह्मगिरी त्रांकेश्वर जो नासिक के पास में है वहीं से निकलती हैं और यह बंगाल की खाड़ी में जल गिराती हैं। लेकिन यहाँ पर एक क्वेश्चन और आपको मिलेगा जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, दक्षिण भारत की गंगा किसे कहा जाता है? तो देखिए यहाँ पर यहाँ पर भी कन्फ्यूजन है, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कन्फ्यूजन दूर कर दूंगा। सिर्फ यहाँ पर आप एक लाइन में समझ लें। यदि आपसे ये पूछा जाए दक्षिण भारत की गंगा, तो यह गोदावरी नहीं है, दक्षिण भारत की गंगा कावेरी को कहा जाता है, ठीक है। और दक्षिणी गंगा या दक्षिण की गंगा या दक्षिण गंगा, इस तरह से वर्ड लिखा हो तो उसे गोदावरी होगा। और यदि बूढ़ी गंगा गंगा की बात किया जाए तब भी गोदावरी होगा, ठीक है। और यदि सिंपल से एक लाइन ऐसा लिखो दक्षिण भारत की गंगा किसे कहा जाता है, तो यह कावेरी को कहा जाता है। उसके डिटेल वीडियो मैं नेक्स्ट में आपको बना दूंगा। सबसे बड़ी साइकिल निर्माता कंपनी यह हीरो साइकिल निर्माता है जो हरियाणा में है। सबसे छोटा संघ शासित प्रदेश यह लक्षद्वीप है जो सबसे छोटा क्षेत्र है।
यदि यह वीडियो आपको यूजफुल लगा हो तो उसे लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए। और आप इस चैनल पर नए हैं और इसी तरह के वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद।